हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोगों से बात किए बिना जैसे मेरा दिन शुरू नहीं होता। आज भी आपसे बात करने के लिए मैंने एक डिफरेंट रीडिंग आपके लिए तैयार की है। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको ये अच्छी लगे तो ऐसी ही और रीडिंग्स आपके साथ शेयर करूँगी। आज की जो रीडिंग है वो बिल्कुल डिफरेंट और Yes नो रीडिंग होने वाली है। आज की रीडिंग में मैंने सिक्स टॉपिक लिए हैं जो हमारे कॉमन टॉपिक होते हैं कि हम घर खरीद पाएंगे या नहीं, शादी होगी या नहीं, जॉब कैसी जाएगी, बिजनेस कैसा होगा, बच्चे कैसे होंगे। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस जो हम सबके मन में आते हैं, तो ये कॉमन क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिए हैं ताकि आप सब लोगों की जो मन में क्वेरीज हैं Yes नो को लेकर होगा या नहीं होगा, तो कुछ उसको सॉल्व कर पाऊँ। वैसे ये कलेक्टिव रीडिंग है, आप लोग मेल फीमेल बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, आप सब लोग इसे देख सकते हो। पर यहाँ पर एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि ये जो रीडिंग है हो सकता है किसी किसी पर रेजोनेट हो, हो सकता है किसी पर ना हो। तो अगर आपको लगता है कि ये रेजोनेट नहीं होगी तो आप किसी और वीडियो को भी देख सकते हैं। बहुत सी वीडियोस मैंने दी हैं जिसमें ऐसी रीडिंग्स मैंने की हैं, तो आप लोग उनको भी जाकर देख सकते हो। यहाँ पर मैंने आपके लिए सिक्स जो कॉमन टॉपिक हैं वो लिए हैं। तो आपका कोई भी टॉपिक हो, house, job, marriage, business, education, children, तो आप अपनी पाइल सिलेक्ट कर सकते हैं। दोनों पाइल में सेम टॉपिक मैंने कवर किए हैं। आपको दोनों में से एक पाइल को चूज़ करना है और आप किसी में भी अपना टॉपिक देखेंगे और आपको Yes नो आंसर मिल जाएगा। दूसरी बात यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि ये रीडिंग Yes नो की जो रीडिंग है ये सिर्फ वन मंथ के लिए है, फेब मंथ के लिए है। आप लोग फेब मंथ में अगर कुछ एफर्ट कर रहे हैं, मान लीजिए आप घर खरीदने की एफर्ट कर रहे हैं, तब आप इस रीडिंग को देख सकते हो। शादी की एफर्ट हो रही है और शादी नहीं हो पा रही तो आपको आंसर मिल जाएगा। बिजनेस के लिए देख रहे हैं, एजुकेशन के लिए, जॉब के लिए, चिल्ड्रन के लिए, तो आपको आंसर्स मिल जाएंगे। तो थर्टी डे रीडिंग है ये, फरवरी मंथ के लिए है। आप लोग उसमें देख सकते हो कि आपका काम होगा या नहीं होगा, तो आपको इससे बहुत हेल्प मिल सकती है। वीडियो को शुरू करने से पहले Tarot Course की बात कर लेते हैं। आपके लिए फोर्टीन फेब से Tarot Course फिर से शुरू हो रहा है। अगर आप भी इसमें भाग लेना चाहते हैं, इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं, हमारी फैमिली का पार्ट बनना चाहते हैं, तो इस दिए गए नंबर पर आप अपनी डिटेल्स ले सकते हो। व्हाट्सएप कीजिए इस नंबर के ऊपर और आपको वहाँ पर सारी डिटेल मिल जाएगी। फर्स्ट फेब से पहले अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपको उसमें सरप्राइज़ भी मिलेंगे। आपके लिए बहुत ही सिंपल सरल भाषा में, हिंदी भाषा में मैं आपको टैरो सिखाऊंगी ताकि आप इसके सीक्रेट्स को जान सकें। टैरो की इस अद्भुत दुनिया में आकर, इस स्पिरिचुअल वर्ल्ड में आकर अपने लिए अपना कनेक्शन फील कर सकें। यूनिवर्सल एनर्जी से जब हम अपना कनेक्शन फील करते हैं, जब हम उनके साथ जुड़ जाते हैं, तब हम जीवन के उन पहलुओं को जान पाते हैं जो बहुत सीक्रेट होते हैं। तो इस टैरो वर्ल्ड में आपका मैं स्वागत करती हूँ। अगर आप इसमें आना चाहें तो आपके लिए दरवाजे खुले हुए हैं, बस आपको ज़रा सा इसे खटखटाने की ज़रूरत है। व्हाट्सएप कीजिए इस नंबर के ऊपर, आपको वहाँ पर सारी डिटेल मिलेगी। चलिए अब शुरू करते हैं रीडिंग को। रीडिंग में जैसे मैंने आपसे कहा कि इन दोनों पाइल्स में से आपको एक चूज़ करना है, दोनों में ही आपको नंबर्स नज़र आ रहे हैं और दोनों में ही आपको सेम नंबर्स नज़र आएंगे। फर्स्ट में थोड़े जगल करते हुए नंबर्स हैं और सेकंड में इनके ऊपर टोकन्स हैं, जो कलरफुल टोकन्स आपको दिख रहे हैं। आपको दोनों में से अपना क्वेश्चन समझकर, सोचकर आपको दोनों में से एक पाइल चूज़ करना है। आंखें बंद कीजिए, जो भी प्रश्न है, छः टॉपिक मैंने आपको दिए हैं, house, job, marriage, business, education, children, जो भी आपका प्रश्न है, प्रश्न सोचें और प्रश्न एक या दो सोचें, ज़्यादा मत सोचें। ऐसा करने से आप लोगों के लिए जो आंसर्स हैं वो थोड़े वेरी कर सकते हैं। तो प्लीज़ अपना एक या दो टॉपिक ही चुनें और कोई भी दोनों में से पाइल चुनें, क्योंकि दोनों में सेम टॉपिक कवर किए गए हैं, इसलिए दोनों में से कोई भी एक पाइल को चूज़ कीजिए। बात करते हैं फर्स्ट पाइल की, जिनमें आपको नाइन नंबर्स दिख रहे हैं जो ऊपर नीचे जगल कर रहे हैं। फर्स्ट पाइल के लिए रीडिंग शुरू करते हैं। मान लीजिए आपका प्रश्न आपके घर से रिलेटेड है कि फेब मंथ में आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं पर आपका घर नहीं बन पा रहा और या घर मिलने में कोई परेशानी आ रही है, आप बहुत देर से घर देख रहे हो, तो फेब मंथ में क्या है आपके लिए? यहाँ पर जो आंसर है वो इतना एक्यूरेटली मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि यहाँ पर जो आंसर है वो थोड़ा सा अभी इतना क्लियर नहीं है। आपको अभी एफर्ट करने पड़ेंगे, अभी आपके लिए समय जो है वो निश्चित नहीं हो पाया है। आपको थोड़े से घर बनाने के लिए एफर्ट ज़्यादा करने पड़ेंगे। पाइल नंबर वन, अगर आप इसके लिए सोच रहे हैं तो थोड़े से अपने एफर्ट्स को बढ़ा दें। जितनी आप मेहनत करेंगे, जितना आप इस बात के लिए सोचेंगे, उतना ही ज़्यादा अच्छे से रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं आने वाले टाइम में। पर अभी आपके एफर्ट जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा लगने वाली हैं, इसलिए आप निराश मत हों। आप जा रहे हैं सही दिशा में और आपके एफर्ट आपको ज़रूर रिजल्ट देंगे। तो इसलिए सोचिए मत और रुकिए मत। रुकने का टाइम नहीं है, बल्कि चलने का टाइम है। जल्दी ही आपका घर बनेगा। आगे की रीडिंग्स में हम देखेंगे कि कब ये स्थिति आएगी, तो अब के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं जो लोग अपनी जॉब के लिए पूछना चाहते हैं, तो फेब मंथ उनकी जॉब के लिए थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट लेकर आ रहा है। मैं ये देख पा रही हूँ कि हो सकता है कुछ लोगों के लिए जॉब चेंज हो जाए, कुछ लोगों के लिए आपने ट्राई किया था प्रमोशन के लिए तो वहाँ पर कुछ आपको रिजल्ट मिलते हुए दिख सकते हैं। तो ये कार्मिक साइकिल जो है आपके लिए आपका टर्निंग पॉइंट हो सकता है। जॉब जो लोग लेना चाहते हैं, जो किसी अच्छी जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे, तो आपके लिए भी गुड साइन है, आपको भी जॉब मिलने के चांसेस बन सकते हैं। तो इस टाइम में जो फेब मंथ है आपके लिए वो काफ़ी अच्छा होगा, पर यहाँ पर आपके कर्मों के जो साइकिल्स हैं वो भी साथ में चलेंगे। आपके कार्मिक साइकिल के साथ आपको रिजल्ट मिलने वाला है, तो कहीं ना कहीं वो भी चीज़ मैटर करती है।
अगर आप जॉब के लिए बहुत ज़्यादा देर से परेशान हैं तो शायद परेशानियाँ इस टाइम पर आपकी कम हो जाएंगी। पाइल नंबर वन, आपके थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जिन लोगों ने मैरिज के लिए सोचा था और इस पाइल को सिलेक्ट किया था, आपके लिए है द सन की एनर्जी। बहुत प्यारी एनर्जी निकल कर आई है। तो अगर आप मैरिज के लिए बहुत देर से ट्राई कर रहे थे, अगर आपका कोई अफेयर था और मैरिज होने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो आपके लिए फेब मंथ जो है वो कहीं ना कहीं एक गुड न्यूज़ लेकर आ रहा है। शादी होने की संभावनाएं यहाँ पर मुझे दिख रही हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से शादी होगी। जो लोग बहुत देर से प्लान कर रहे थे और कुछ ना कुछ अड़चने उनको आ रही थी, तो शादी को लेकर तो यहाँ पर चांस बहुत क्लियर है, शादी की संभावनाएं बहुत अच्छी हैं। जो लोग बहुत देर से एफर्ट कर रहे थे और अच्छा लाइफ पार्टनर उनको नहीं मिल पा रहा था, तो अपनी एफर्ट्स को बढ़ा दें, क्योंकि फेब मंथ आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको पार्टनर मिल सकता है, आपके लिए कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, कुछ ना कुछ अच्छा पॉजिटिव वाइब्स मैरिज को लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर आपके लिए यहाँ पर मुझे साफ-साफ दिख रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पर पाइल नंबर वन आपके लिए। जो लोग यहाँ पर आए हैं बिज़नेस को लेकर कि बिज़नेस कैसा जाएगा, बिज़नेस में क्या होगा, बिज़नेस में उतार चढ़ाव बहुत आते रहते हैं और बहुत से लोग इस बात के लिए वरी रहते हैं क्योंकि बिज़नेस एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स भी रहती हैं और जहाँ पर रिस्क भी रहता है। तो आपके साथ कोई बड़ा धोखा इस टाइम पर हो सकता है। फेब मंथ में आपको बहुत ध्यान के साथ इन्वेस्टमेंट्स करनी है। हो सके तो इन्वेस्टमेंट्स को टाल दें, ये टाइम आपके लिए अच्छा नहीं है। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स अभी नहीं करनी चाहिए। फेब मंथ के बाद जब कोई टाइम अच्छा आएगा तब आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए सोचें। अभी जो आपके साथ पार्टनरशिप में है लोग या जो आपके पास, जो आपके साथ बिजनेस कर रहे हैं किसी भी तरह का, आपको उन पे थोड़ा नज़र बनाकर रखनी है, आपको अपने अकाउंट्स पे नज़र बनाकर रखनी है, आपको जो भी आप सिग्नेचर्स करते हैं, जो भी चीज़ें किसी को देते हैं, बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। अगर आप कोई दुकान भी चलाते हैं तो वहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि कोई अगर एम्प्लॉयज़ हैं या कोई भी काम कर रहा है साथ में, तो थोड़ा उसके साथ आप ठीक तरीके से बिहेव करें, पर उनके ऊपर नज़र भी बनाए रखें ताकि वो आपका कोई नुकसान ना करे, क्योंकि यहाँ पर मुझे नुकसान के चांसेस नज़र आ रहे हैं। वो नुकसान कैसा भी हो सकता है। आप लोगों को थोड़ा-सा अपनी बोली पर भी नियंत्रण रखना चाहिए, क्योंकि जब आप किसी के साथ गलत तरीके से बात करेंगे तो हो सकता है वो ईगो में आकर, गुस्से में आकर आपका कोई नुकसान ना कर दे, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। आपको सतर्क तो रहना ही है, थोड़ा-सा अवेयर रहना है। जो भी बिज़नेस कर रहे हैं सबके लिए कह रही हूँ, अगर आप कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बहुत ध्यान से करें। तो यहाँ पर ये थोड़ी नेगेटिव एनर्जी दिख रही है मुझे। जो लोग बिज़नेस करना चाहते हैं, नया करना चाहते हैं तो रुक जाएं, अभी आपके लिए प्रॉपर टाइम नहीं है। आप अपनी बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट्स मत करें, तो अभी फेब मंथ में रुकें, आगे देखेंगे कि क्या होगा। तो ये जो रीडिंग है ये आपके लिए एक एडवाइस भी है कि आपको थोड़ा एनर्जीज़ को देखकर आगे बढ़ना चाहिए। एकदम से आपको कहीं भी इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए कि आपको नुकसान हो जाए।
आगे चलते हैं, जिन बच्चों ने अपनी एजुकेशन के लिए प्रश्न किया हो सकता है या जिन लोगों ने किया हो सकता है, आप मेल फीमेल हैं, बच्चे हैं, कलेक्टिव रीडिंग है, आप कोई भी इसे देख सकते हो। तो यहाँ पर एजुकेशन के लिए फेब मंथ बहुत अच्छा है, आपको इसमें रिजल्ट आने की पूरी उम्मीद है मुझे। जो लोगों ने मेहनत की है, देखिए मेहनत के बिना कुछ नहीं होता। अगर आपने मेहनत नहीं की और आप रिज़ल्ट लेने के लिए यहाँ पर आए हैं और इस रीडिंग को देख रहे हैं, तब आप उम्मीद मत कीजिएगा कि आपके रिजल्ट्स आएंगे। हाँ, अगर आपके पास्ट कर्मा बहुत अच्छे हुए तो हो सकता है कि कुछ रिजल्ट्स आपको मिल जाएं, पर मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं होता, मेहनत आपको करनी पड़ती है। उसके बाद आप इस रीडिंग को देखेंगे तो शायद आपको वही रिजल्ट मिलेंगे जो यहाँ पर भी दिख रहे हैं। एम्प्रेस की एनर्जी दिखाती है कि आपके लिए बहुत पॉजिटिव है फेब मंथ और आपको कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर पॉजिटिव रूप में मिलेगा, कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होगा, क्योंकि ये जो यहाँ पर टाइम मुझे दिख रहा है आपकी एजुकेशन के लिए, आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा जाने वाला है। तो आपको जो एजुकेशन में आप आगे जाना चाहते हैं या आप सोच रहे हैं, प्लानिंग्स की हुई हैं, कोई एग्ज़ाम आपने क्रैक करना है, कुछ भी ऐसा सोचा है आपने, तो स्टूडेंट्स के लिए टाइम बहुत ही अच्छा है। आपको एफर्ट भी और ज़्यादा करनी चाहिए, क्योंकि जब टाइम अच्छा होता है तो एफर्ट भी ज़्यादा रंग लेकर आती है, तो एफर्ट ज़्यादा कीजिए। अब बात करते हैं जिन लोगों के लिए बच्चों को लेकर प्रॉब्लम्स चली आ रही होती हैं, बच्चे कहना नहीं मानते, बच्चों से रिलेटेड हेल्थ इश्यूज़ हैं, बच्चों से रिलेटेड जिन्होंने भी इस पाइल को चूज़ किया है, बच्चों के लिए अभी थोड़ा सा आपको और टाइम लेना पड़ेगा। फेब मंथ का ये टाइम जो है वो बच्चों के लिए थोड़ा सेहत को लेकर भी कमज़ोर रह सकता है और उनके लिए आपको थोड़ी टेंशन भी रह सकती है। तो इस एनर्जी में यहाँ पर थोड़ा केयरफुल होकर चलना आपको पड़ेगा। जो पेरेंट्स पहले से ही बच्चों को लेकर थोड़े परेशान हैं, आप लोगों के लिए मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इस टाइम पर भी उनके साथ बात करते हुए आपको थोड़ा-सा अपने जो सामंजस्य है वो बनाकर चले, बैलेंस करके चलें और ऐसी कोई बात ना करें जिससे बच्चे हर्ट हों, क्योंकि बच्चों की भावनाएं जो हैं वो जल्दी आहत हो जाती हैं। तो उनके साथ ईगो को बिल्कुल दूर रखें और एक फ्रेंड लाइक रिलेशनशिप उनके साथ क्रिएट करें ताकि आप लोगों को बात करने में कोई परेशानी ना हो। तो ये टाइम जो है वो इसी तरह की एनर्जी को लिए हुए है, आपको थोड़ा सा केयरफुल होकर बच्चों के मामले में चलना है। तो ये थी हमारी रीडिंग फर्स्ट पाइल के लिए, जहाँ पर मैंने आपके सिक्स टॉपिक्स को कवर किया है। अगर आपको ये अच्छी लगी हो, अगर आपको ऐसा लगा हो कि ये रेजोनेट हो रही है, अच्छी लगी है, या आपको कोई गुड मैसेज मिला है, आपके लिए कुछ अच्छी खबर मिली है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और नीचे कमेंट में बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो ऐसी ही और रीडिंग्स मैं आपके लिए देने की कोशिश करूँगी। अब चलते हैं पाइल नंबर टू की तरफ। पाइल नंबर टू, अगर आपने इस पिक्चर को चूज़ किया है, यहाँ पर आपको नंबर्स दिख रहे हैं, नीचे आपको कलरफुल टोकन्स दिख रहे हैं। अगर आपने इसको चूज़ किया है तो ये पाइल आपका है। अपना कोई भी प्रश्न, house, job, marriage, business, education, children, आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा है, तो आप अपना पायल चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर अगर आपने सेकंड पायल चूज़ किया है तो आपको ये प्रश्न अपने मन में देखने हैं और उसके बाद हम रीडिंग में देखेंगे कि आपके लिए आंसर्स क्या हैं। एक से या दो से ज़्यादा प्रश्न ना सोचें, क्योंकि इससे जो रीडिंग है उसमें कुछ ना कुछ वेरिएशन आता है और आपको अच्छे से वो रेजोनेट नहीं हो पाती। तो जो प्रोमिनेंट क्वेश्चन आपके मन में इन छः में से आ रहा है वही सोचें। बात करते हैं यहाँ पर पाइल नंबर टू की, जो लोग यहाँ पर अपने घर के लिए स्पेशली क्वेश्चन जिनका अपने घर के लिए है कि आप लोग बहुत एफर्ट कर रहे थे घर को लेकर और अभी तक आपका घर नहीं बन पाया है, तो इस मंथ में क्या उम्मीद है, फेब मंथ में क्या आपका घर बन पाएगा? तो यहाँ पर मुझे उम्मीद काफ़ी ज़्यादा लग रही है, आपका घर ज़रूर बनेगा। जो इमोशंस आपके अपने घर से जुड़े हुए हैं ये वो यहाँ पर काफ़ी फ़्लो कर रहे हैं। देखिए, आपके लिए एनर्जी बहुत अच्छी आई है और आपको गॉड ग्रेस भी मिल रही है। तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट जो आपने की है या आप करना चाहते हैं तो इस टाइम पर आप कर सकते हो। आपके लिए ये एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव है, काफ़ी रंग लेकर आएगी आपकी जो चीज़ें हैं, तो आपके लिए अच्छी यहाँ पर मुझे खबर है दिख रही है। आपको घर के लिए कोशिश ज़रूर करनी चाहिए, ज़रूर आपका घर बनेगा, अच्छा बनेगा, सुंदर बनेगा और काफ़ी अच्छी यहाँ पर वाइब्स मुझे दिख रही हैं। तो इन्वेस्टमेंट भी करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई ज़्यादा यहाँ पर मुझे ऐसा नज़र नहीं आया। एक अच्छी शुरुआत यहाँ पर दिख रही है जो भावनात्मक भी होगी, क्योंकि घर एक ऐसा सपना होता है जहाँ हमारे इमोशंस जुड़े होते हैं, जहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि ये तो एक सपना ही है जैसे, तो ये सपना ज़रूर पूरा होगा आपका। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, जॉब को लेकर जिन्होंने यहाँ पर सेकंड पाइल को चूज़ किया है, आपके लिए क्या आया है इस टाइम पर। किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, बहुत खूबसूरत एनर्जी है। जो लोग जॉब में स्टेबिलिटी चाहते थे, अभी तक स्टेबिलिटी नहीं मिल पाई थी, तो उनको इस मंथ में स्टेबिलिटी मिल सकती है। बार बार जॉब चेंज कर रहे थे, लगता था कि कोई जॉब सूट नहीं कर रही, कोई जॉब अच्छी नहीं है, किसी जॉब में कुछ नहीं रखा, तो ऐसे थॉट्स अगर आपके मन में आ रहे थे तो फेब मंथ आपके लिए स्टेबिलिटी लेकर आ सकता है। आप ट्राई कर सकते हो किसी अच्छी जॉब के लिए, जहाँ पर अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हैं जो लोग, उनके लिए भी यहाँ पर अच्छी जॉब की चांसेस मुझे नज़र आ रहे हैं। तो अगर आप चेंज भी करना चाहें तो ये टाइम आपके लिए अच्छा टाइम है। तो जॉब का जो क्वेश्चन है वो आपके लिए फेब मंथ बहुत अच्छा जाएगा, आपको ज़्यादा वरी की ज़रूरत नहीं है। पाइल नंबर टू, अगर आपने इस पाइल को चूज़ किया है तो जॉब के लिए ये अच्छी एनर्जी आपके लिए निकल कर आई है, तो वरी मत करें, थोड़ा एफर्ट करें, आपके लिए स्टेबल एनर्जी है, आपको ज़रूर फाइनेंशियल गेन्स भी होंगे और स्टेबिलिटी भी मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, रिलेटेड टू मैरिज। जिन लोगों ने इस पायल को मैरिज के लिए चूज़ किया है, आपके लिए भी यहाँ पर बहुत क्विक एनर्जीज़ आई हैं, फायरी एनर्जीज़ हैं, तो जल्दी से आपको एक्शन लेना है मैरिज के लिए। जो लोग बहुत देर से एक्शन ले भी रहे थे पर कुछ बन नहीं रहा था, ऐसा लगता था कि मैरिज तो अभी डिले होती जा रही है, होती जा रही है, तो आपके लिए फेब मंथ आपको कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर देगा। तो ये टाइम रिजल्ट ओरिएंटेड है, एक्शन ओरिएंटेड है, तो आपके लिए ज़रूर कुछ ना कुछ नए रिश्ते आएंगे, अच्छे रिश्ते आएंगे, जीवन साथी आपको मिल सकता है। तो जो लोग एफर्ट कर रहे थे उनको अपनी एफर्ट बढ़ा देनी चाहिए, आपको गुड रिजल्ट आने वाला टाइम में ज़रूर मिलेगा। जो लोग शादी के लिए बहुत देर से च-, अ, मतलब ट्राई कर रहे थे, मुझे लगता है कि उनको ट्रैवलिंग करनी पड़ेगी इस टाइम पर। ट्रैवलिंग के लिए थोड़ा दूर भी जाना हो सकता है। तो यहाँ पर सडन एक्शन दिख रहे हैं, ट्रैवलिंग दिख रही है और जो रुके हुए आपके मैरिज से रिलेटेड काम थे वो स्पीड पकड़ेंगे। यहाँ पर काफ़ी मूवमेंट मुझे नज़र आ रही है, तो एक्शन लीजिए, आपको एक्साइटिंग टाइम्स जो हैं वो जल्दी ही दिखाई देने वाले हैं। रोमांटिक एनर्जीज आपका इंतज़ार कर रही हैं, शादी हो सकती है, शादी के प्रपोजल्स आ सकते हैं, तो वेट एंड वॉच की यहाँ पर स्थिति है। जितनी एफर्ट करेंगे उससे कहीं ज़्यादा रिजल्ट आएंगे, तो बैठिए नहीं, अपनी एफर्ट्स को बढ़ा दीजिए। जो लोग ये सोच रहे थे कि नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, उनको अपने एफर्ट सबसे ज़्यादा करने हैं इस टाइम पर, क्योंकि जब जो मंथ, जो एनर्जीज ऐसी होती हैं जब आपको ज़्यादा एफर्ट करने होते हैं, अगर आप उस टाइम पर बैठ जाएंगे तो आपके एफर्ट ख़राब चले जाएंगे जो पहले आपने किए थे। तो इस बात को, अ, आप ध्यान में रखें और अपने एफर्ट्स को बढ़ाएं, तभी आपको एक अच्छा रिलेशनशिप जो है वो मिल पाएगा। आगे बढ़ें और बिज़नेस की बात करें। बिज़नेस के लिए यहाँ पर जो लोग आए हैं इस पाइल को जिन्होंने चूज़ किया है अपने बिज़नेस के लिए, तो आपके लिए थोड़ी सी क्विक एनर्जीज़ हैं, पर थोड़ी, अ, जो केयरफुल एनर्जीज़ भी यहाँ पर निकल कर आई हैं। केयरफुल होना होगा आपको बिज़नेस के लिए। यहाँ पर बिज़नेस के लिए अपॉर्चुनिटीज़ तो बहुत होंगी, पर आपको डिसीजन जो है वो बहुत ही इम्पेशेंटली या क्विकली नहीं लेना। आपको इस बात के लिए ध्यान बहुत रखना है, फोकस्ड रहना है, क्योंकि यहाँ पर फोकस की कमी मुझे नज़र आ रही है। तो आपके लिए थोड़ा सा, अ, चैलेंजिंग रहेंगे ये टाइम जो मैं दिखा रही हूँ, बता रही हूँ। फेब मंथ जो है थोड़ा चैलेंज भरा रह सकता है, बिग चेंज आपकी लाइफ में आ सकते हैं, आपको उन्हें एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा। ये चेंज आपकी लाइफ में बहुत बड़ा भी हो सकता है, जॉब चेंज हो सकती है, अ, बिज़नेस चेंज करना पड़ सकता है। यहाँ पर मुझे ये दिख रहा है आप लोगों के लिए। और यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि जो बिज़नेस कर रहे हैं वो, अ, किसी ऐसे बिज़नेस में जा सकते हैं जहाँ का उसको बिल्कुल भी पता ही नहीं होगा, जहाँ पर आप ब-, बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट्स के लिए बड़ी-बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ को देख रहे हैं पर आपको पता ही नहीं है कि कैसा जाएगा, कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा। तो यहाँ पर कुछ ऐसा भी नज़र आ रहा है। तो जल्दी से अपने डिसीजंस को ना लें, थोड़े केयरफुल रहें और फोकस्ड रहें, तो आपके लिए टाइम जो है वो अच्छा होगा। यहाँ पर एनर्जी बहुत फास्ट है, आपकी बहुत ज़्यादा सोच आपके मन में चल रही है, आपके दिमाग में बहुत से विचार चल रहे हैं बिजनेस को लेकर। आप ये भी कर लें, वो भी कर लें, ये भी इन्वेस्टमेंट कर दें, वो भी कर दें, तो ऐसी कुछ एनर्जी, बहुत क्विक एनर्जी मुझे दिख रही है। तो प्रमोशंस की तरफ ना जाकर स्टेबिलिटी की तरफ जाएंगे तो ज़्यादा शायद आपको प्रॉफिट होगा।
फेब मंथ आपके लिए थोड़ी केयरफुल एनर्जी को दिखाता है और ये कहता है कि एम्बिशियस रहें, डिटर्मिनेशन आपकी पूरी होनी चाहिए, फोकस्ड रहें, तभी आप अपने लक्ष्य को, अपने बिजनेस को अच्छे से चला पाएंगे। आप बहुत ब्रेव हैं, बहुत डेयरिंग हैं, पर अपनी जो एनर्जी है उसको सही जगह पर ज़रूर लगाएं। फेब मंथ थोड़ा केयरफुल रहने के लिए कहता है। आगे चलें और बात करें एजुकेशन की। जो लोग, जो बच्चे इस बात के लिए वरिड हैं कि एजुकेशन में कैसा रहेगा ये मंथ, आपके लिए जस्टिस आपको मिलेगा, बहुत अच्छी एनर्जी है। आपको बैलेंस रहना है एजुकेशन में, आपको ज़रूर अच्छा मिलेगा और पॉजिटिव मिलेगा। आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जीज निकल कर आई हैं, एजुकेशन में आप अच्छा कर पाओगे। यहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छी एनर्जीज हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं फाइनेंशियली। अगर आप अपनी एजुकेशन को फाइनेंस के नज़रिए से देख रहे हैं तो आप अच्छी जगह इन्वेस्ट कर पाओगे, यानी कि आप अगर पढ़ाई में कुछ इन्वेस्ट करते हैं तो ये बहुत अच्छी जगह होगा। आपने बिल्कुल भी किसी बात की गैम्बलिंग नहीं की है, आपने बहुत राइट डिसीजंस लिए होंगे या लेंगे आप फेब मंथ में, तो ये आपके लिए कुछ भी गलत नहीं होने वाला है। आपका करियर इंपॉर्टेंट है, आपकी पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। बैलेंस ज़रूर रहिएगा। आपके लिए ये टाइम बहुत ही अच्छा है। जो लोग लॉ में हैं, जो बच्चे लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए तो फेब मंथ बहुत ही अच्छा जाने वाला है। जो किसी बड़े एग्ज़ाम्स को देना चाहते हैं, कुछ क्रैक करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये टाइम काफ़ी अच्छा जाएगा। तो आपके लिए एजुकेशन में वरी की ज़रूरत नहीं, बल्कि एक फोकस की, एक बैलेंस की ज़रूरत है। फेब मंथ कैसा होगा बच्चों के लिए, अब हम उसकी बात करते हैं। यहाँ पर मैं दोनों सब्जेक्ट्स कवर करूँगी। जो लोग, जो कपल्स वेट कर रहे हैं बच्चों की, तो क्या उनके लिए कुछ प्रेगनेंसी की संभावना, कुछ उनके लिए गुड न्यूज़ आने की संभावना हो सकती है? अगर आपका प्रश्न ये है तो येस, फेब मंथ आपके लिए कोई ना कोई गुड न्यूज़ लेकर आ सकता है। मैं चाहूँगी ये गुड न्यूज़ उन सब लोगों के लिए हो जो एक्सपेक्ट करके आए हैं कि उनको गुड न्यूज़ मिलेगी, क्योंकि हम यही चाहते हैं कि आपको अच्छी अच्छी न्यूज़ मिलती रहें और आपकी सब मनोकामनाएं पूरी हों। पर ये कलेक्टिव रीडिंग है, अगर किसी पर रेजोनेट नहीं भी होती है तो इसके लिए क्षमा करें। आगे बात करते हैं उन पेरेंट्स की जो बच्चों से वरिड रहते हैं, जिनको टेंशन रहती है बच्चों को लेकर, हेल्थ इश्यूज रहते हैं, तो आपके लिए भी यहाँ पर गुड न्यूज़ है। कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होगा, कुछ नया स्टार्ट होगा, बच्चों का फोकस एक तरफ लगेगा, बच्चे अपने किसी करियर को ज्वाइन करेंगे और आपकी टेंशन कुछ कम होंगी। तो फेब मंथ आप लोगों के लिए बच्चों को लेकर काफ़ी अच्छा जाने वाला है। तो इस तरह से ये थी हमारी पाइल नंबर टू की रीडिंग। अगर आपको ये क्वेश्चंस के आंसर मिल गए हों, अगर आपको अच्छे लगे हों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक stay blessed, stay happy. Thank you.